Hello everybody and welcome back to this amazing platform of Law Wallah. मैं हूं उसरा खान, आपकी law मेंटर, और आज आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही स्पेशल और बड़ी ही मजेदार वीडियो लेके आई हूँ। देखिए, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे, यानी कि जो हमारी daily life, day to day activity, जो रोजमर्रा की हमारी जिंदगी है ना, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और वो है खरीदारी करने का, परचेज करने का। और ये हम लेडीज, हम लड़कियों से ज्यादा और कौन जानेगा। तो खरीदारी तो यार हर कोई, हर घर में होती है, हर इंसान, चाहे वो ऑब्वियसली मेल हो फीमेल हो। तो जब आप खरीदारी करते हो, जब आप कोई चीज परचेज करते हो, तो वो या तो गुड्स होंगी या सर्विसेज होंगी जिनका कोई टैंजिबल या इंटैंजिबल फॉर्म होगा। तो ऐसे में गुड्स या सर्विसेज परचेज करने में आप कुछ कंसिडरेशन देते हैं, यानी कि आप कोई सम ऑफ मनी देंगे, कुछ अमाउंट देंगे। तो जब आप कुछ अमाउंट देते हो और उसके बदले में अगर आप कोई गुड्स या सर्विसेज लेते हो, उसके साथ ही साथ उस गुड और उस सर्विस के साथ ही साथ आपकी बहुत सारी ऐसी राइट्स होती हैं, बहुत सारी ऐसी ड्यूटीज भी होती हैं। आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट राइट्स के बारे में डिस्कस करेंगे एज अ consumer. हम एज अ consumer कौन सी ऐसी राइट्स हैं जो पोजेस करते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल, मान के चलिए, मान के चलिए आप किसी शॉपिंग मॉल गए, या आप ये कहिए कि आपने शॉपिंग मॉल जाके कोई टॉप खरीदा, या डे टू डे एक्टिविटी में मान के चलिए आप ब्रेड का पैकेट लेके आए। तो यूजुअली होता नहीं है ऐसा घर में कि आप ब्रेड ले आए, मम्मी ने देखा कि यार एक्सपायर्ड ब्रेड ले आए हो, जाओ वापस करके आओ। तो तुम कहते नहीं हो मम्मी से कि अरे मम्मी अब कैसे जाएं, शर्म आ रही है, अच्छा नहीं लगता। अरे आपने एक सम ऑफ मनी, आपने एक पैसा दिया हुआ है दुकानदार को, आपने वो पैसा दे के चीज ली है, आप एक्सपायर्ड प्रोडक्ट थोड़ी ना खाएंगे। और ऐसे में अगर आप जाओगे तो वो उसके ऊपर इंप्लाइड है कि अगर आपने एक्सपायर्ड प्रोडक्ट दिया है, कुछ दुकानदार ऐसा कहते हैं, कुछ सेलर्स ऐसा कहते हैं कि भाई खुली हुई चीज वापस मत करना। अरे ऐसा क्या है, हमने खोला, हमने खाया तो हमें पता लगे कि खराब है। It is implied on them, it is their duty to take that product और एक्सचेंज में आपको नया प्रोडक्ट दे। तो ये सारी चीजें। और कुछ ऐसे शॉपकीपर्स होते हैं जो लिखा होता है नो एक्सचेंज नो रिफंड्स। अरे ऐसी कोई पॉलिसी नहीं होती। आप खराब आइटम दोगे, आप टॉप लेने गई, आपने देखा टॉप फटा हुआ है, जब आप घर लेके गई आपने देखा, निकाल के देखा कि भाई ये तो फटा हुआ है, इसमें धब्बा लगा हुआ है, ये पहनने के काबिल ही नहीं है। आपने पैसा दिया हुआ है, आपने एक हजार रुपए दिया, आपने इकट्ठा करे थे कि भाई हम इस महीने जाके वो टॉप खरीदेंगे, वो मेरा फेवरेट टॉप है। तो ये सारी चीजें एज अ consumer हमारी क्या राइट्स हैं, यहाँ पे हम लोग प्योरली लीगल एस्पेक्ट में बात करेंगे, याद रखिएगा। तो मैं आपको बता दूं, consumer protection act 1986 एग्जिस्ट करता था हमारे इंडियन लॉज में से एक law था consumer protection act 1986।
लेकिन हाल ही में 2019 में उसमें एक अमेंडमेंट हुआ और उसको पूरी तरीके से चेंज किया और 2019 के एक्ट ने उसके ऊपर टेक ओवर करा। तो आज के वीडियो के एंडिंग में हम ये भी देखेंगे कि कौन से ऐसे प्रावधान थे जो 1986 के एक्ट में नहीं थे और 2019 के एक्ट के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो वो सारे चेंजेस भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन मोर ओवर हमारा फोकस ये रहेगा कि हमारी राइट्स क्या हैं, व्हाट आर हमारी राइट्स जो हमारे इंडियन law के अंदर रिकग्नाइज्ड है एज अ consumer. तो सारी चीजों को समझने से पहले पहले तो हम लोग ये देखेंगे कि भाई 2019 का एक्ट है, 1986 में मैंने आपको बता दिया 1986 का एक्ट था consumer protection act 1986, और उसके बाद टेक ओवर हो गया इस 2019 के एक्ट को। आप देख सकते हो डेट 9 अगस्त 2019 को इसका प्रेसिडेंशियल असेंट इसको मिलता है। तो ऑब्वियसली आप देख सकते हो किस लिए इसको बनाया गया, for the protection of the interest of the consumer. हम एज अ consumer हमारे क्या इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, और साथ ही साथ एस्टैब्लिश करने के लिए अथॉरिटीज, अथॉरिटीज को एस्टैब्लिश करेंगे ताकि प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन हो और जो भी कंज्यूमर्स की डिस्प्यूट्स हो उनका रिड्रेसल हो, उन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकालने के लिए ये एक्ट बेसिकली बनाया गया। ठीक है, तो एक तो ये चीज हो गई, ये इसका शॉर्ट टाइटल है और इसको ऊपर अब basically state of Jammu and Kashmir के ऊपर भी इसको एप्लीकेबल किया गया। ये सारी चीजें एग्जिस्ट कर रही हैं, ये आपको पता होना जरूरी है। तो राइट्स के ऊपर जाने से पहले दोस्तों, राइट्स के ऊपर जाने से पहले बहुत ही ब्रीफली मैं आपको बताना चाहूंगी कि एक consumer क्या है, यानी कि consumer protection act के अकॉर्डिंग जनरल सेंस में देखेंगे, बेयर एक्ट की लैंग्वेज को पे हम लोग नहीं जाएंगे, टेक्निकलिटीज पे हम नहीं जाएंगे। जनरल सेंस में हम देखेंगे, देखिए कंज्यूमर्स को रिकॉग्नाइज किया गया और एक पार्ट ऑफ कंज्यूमर्स को यहाँ पे एग्जेम्प्ट भी किया गया है। आपको बता दूं यहाँ पे एक पार्ट है वो consumer, लेकिन उसको एग्जेम्प्ट किया गया है। ठीक है, तो देखिए कंज्यूमर्स कौन होते हैं? अ consumer is a person जो बाय करता है, जो खरीदता है कोई भी गुड या कोई भी service for a consideration. Consideration क्या है? कंसिडरेशन क्या है? It is a sum of money और एक्सेट्रा, यानी कि सम ऑफ मनी हो सकता है। कंसिडरेशन में मान के चलिए अगर आपने कोई चीज जैसे गोल्ड आपने दिया हुआ है, गुड्स और सर्विसेज के लिए आपने गोल्ड दिया हुआ है, तो it is not just sum of money और some other type of monetary consideration और अदर टाइप ऑफ कंसिडरेशन। तो यहां पे आप एक चीज क्लियर रखिएगा, तो ये कंसिडरेशन क्या है? सम ऑफ मनी और, और any other कंसिडरेशन, ठीक है। मान के चलिए अगर आपने गोल्ड दिया हुआ है और आपने कोई गुड्स को परचेज किया है, जैसे बार्टर नहीं होता था गुड्स फॉर गुड्स, तो वो अब सिस्टम ऑफ एक्सचेंज नहीं एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन आप consumer तो हो जाओगे उस शॉपकीपर के लिए। आपने, आपके पास पैसा नहीं था, आपने सोना दिया, तो वो सारी चीजें फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया हुआ है। तो कंसिडरेशन आपने दिया हुआ है। अब मैंने आपको बताया था कि एक पार्ट ऑफ consumer को यहाँ पे एग्जेम्प्ट भी किया हुआ है। It does not include a person, it does not include a person who obtains a good, जिसने कोई प्रोडक्ट को खरीदा है फॉर रीसेल। अब मान के चलो कई सारे आप देखोगे मॉल जब जाते हैं, जैसे बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं, ऐसे ग्रोसरी स्टोर्स हैं, जहाँ पे आप देखोगे कि यार ये इंसान तो मतलब, मतलब उसके पास एटलीस्ट चार पाँच ट्रॉलीज हैं, चार पाँच ट्रॉलीज हैं, इतनी सारी ट्रॉलीज में इतना सारा सामान इकट्ठा करके ले जा रहा है वो, तो वो किस लिए ले जाता है? वो रीसेल करने के लिए ले जाता है। यानी कि मॉल से ऐसे, ऐसे ग्रोसरी स्टोर से, ऐसे डिपार्टमेंटल स्टोर से उन्होंने लिया जहाँ पे यूजुअली ऑफर्स लग जाते हैं, इतना पैसा, इतना जब आप अमाउंट का, अ, सामान लोगे मॉल्स में तो डेफिनेटली आपका पैसा कम हो जाता है, तो उनको वहाँ पे बेनिफिट मिलता है। फिर वो एमआरपी पे बेचते हैं अपनी शॉप पे। तो यहाँ पे क्या है, उनको यहाँ पे एग्जेम्प्ट किया गया है। अगर आप गुड्स को खरीद रहे हो, प्रोडक्ट्स को खरीद रहे हो और किस पर्पज से कर रहे हो, कमर्शियल गेन होगा आपको, या आप रीसेल करने के लिए उसको प-, खरीद रहे हो, परचेज कर रहे हो, तो वो यहाँ पे एग्जेम्प्टेड होते हैं। लेकिन इस एक्ट के अंदर वो सारे ट्रांजैक्शंस कवर्ड हैं जो ऑफलाइन मोड पे किए गए हैं, ऑनलाइन मोड पे किए गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीन से किए गए हैं, टेली शॉपिंग के माध्यम से किए हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग के माध्यम से किए हैं, या डायरेक्टली आपने जैसे घर पे जाके बेचा जाता है, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है consumer protection act के अंदर। तो ये हो गई आपकी बात हु इज अ consumer की। अब हम लोग आते हैं राइट्स के ऊपर कि एज अ consumer हमारी क्या राइट्स है। देखिए अगर हम लोग consumer protection act की बात करें तो क्लियरली यहाँ पे राइट्स को आ, मतलब हाईलाइट किया हुआ है, डायरेक्टली बताया हुआ है कि भाई आपके क्या-क्या राइट्स हैं। आइए देखते हैं। तो ब्रीफली अगर आपको याद करना है तो पहले तो राइट है the right to be protected, दूसरी राइट है the right to be informed, तीसरी राइट है the right to be assured, चौथी राइट है the right to be heard, पांचवी राइट है the right to seek redressal, और लास्ट राइट है the right to consumer, the right to consumer awareness. तो ये कुछ छह राइट्स हैं जो आपके consumer protection act के अंदर रिकॉग्नाइज्ड है। सबसे पहले, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करेंगे the right to be protected. अब ये प्रोटेक्शन किसके अगेंस्ट हमें राइट दी गई है? The protection against marketing of goods products और services which are hazardous to life और प्रॉपर्टी। अगर कोई भी ऐसा गुड है, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है, कोई भी ऐसी सर्विस है जिसको अगर हम घर लाएँगे तो हमारी प्रॉपर्टी को नुकसान हो सकता है या उस प्रोडक्ट से हमारी लाइफ को खतरा हो सकता है। अब मान के चलो फॉर एग्जांपल कोई ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो बेची जा रही है एक शॉप में, तो ऐसे में अगर उस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को प्लग इन करते ही वो फट सकती है और डायरेक्टली हमारे लाइफ को और हमारी प्रॉपर्टी को खतरा हो सकता है, तो यहाँ पे हमारी ये राइट है कि हमें प्रोटेक्ट किया जाए ऐसे गुड्स के अगेंस्ट कि भाई ऐसे गुड्स को कतई भी ना बेचा जाए, सेल ना किया जाए कंज्यूमर्स को। पहली चीज। दूसरी बड़ा इंपॉर्टेंट राइट है और वो है राइट टू बी इंफॉर्म्ड। अब किस प्रकार का इंफॉर्मेशन यहाँ पे बताया जा रहा है भाई? क्वालिटी, जो भी गुड प्रोडक्ट जनरल सेंस में आप सोचो, कोई भी प्रोडक्ट अगर हम ये पानी की बॉटल भी खरीद रहे हैं तो हमारी ये राइट है कि हम दुकानदार से पूछें कि भैया ठीक है, कहीं इसमें होल तो नहीं है, कहीं ये बहुत ज़्यादा दबती तो नहीं है, कहीं इसके अंदर कैंसरस सब्सटेंसेस तो नहीं है। कई बार लोग पूछते हैं, लोग कॉपर बॉटल इसे इसीलिए यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप जानते हो लेडीज़ कैसी होती हैं, बार बार एक ही चीज़ को पूछेंगे किस लिए, क्योंकि भाई उनको बट ऑब्वियस बाय डिफॉल्ट उनको पता है कि भाई we have the right to be informed, हमारे पास राइट है इंफॉर्मेशन का। तो वही चीज़ है यहाँ पे, we have the right to be informed about the quality, quantity, potency, उसकी प्योरिटी क्या है, उसका स्टैंडर्ड क्या है, कितने की है प्रोडक्ट्स। और सर कई बार दुकानदार ऐसे नहीं होते, अरे कितनी बार हर चीज को पूछ रहे हो आप, कितनी बार आपको लेना हो तो बताओ, अरे हम पूछेंगे कि हमारा राइट है, कहते कि नहीं आपको लेना हो तो बताइए, तभी आप पसंद करिए, अरे आप पसंद करिए ले लिया जाएगा, बता पैसा तो लग जाएगा, अरे आपसे मैं पूछ रही हूँ आपका क्या रेट है आप बताओ। ये सारी चीजें होती हैं। So we have the right to be informed so as to protect the consumer against unfair trade practices. ठीक है, उसके बाद थर्ड राइट है the right to be assured. कभी भी ऐसा हो कि भाई अगर कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है, मान के चलिए अगर हम लोग कुर्ते की बात करें, ठीक है, कुर्ते की बात करें तो अगर हम लोग लखनऊ में चिकनकारी जो है बहुत फेमस है और चिकन के कुर्ते बहुत फेमस हैं, और लखनऊ में दो एरियाज हैं, एक है अमीनाबाद का एरिया और एक है चौक का एरिया। जो अमीनाबाद का एरिया है वहां पे आपको वैरायटी ऑफ गुड्स मिलेंगे, लेकिन चिकनकारी यानी कि चिकन के कुर्तों में या चिकन कलेक्शन उतना ज्यादा वैरायटी नहीं होगी जितनी चौक के अंदर होगी। तो अगर आप मान के चलो वहां चौक से परचेज कर रहे हो तो ऐसा थोड़ा ना है कि आप एक ही दुकान से लोगे, ये आपका राइट है कि आप जितनी भी वैरायटी है चिकनकारी की आप देखो, तो वैरायटी ऑफ गुड्स देखने का हमारा अधिकार है। हमें अश्योर, हम हर दुकान में जाके के देखेंगे कि भाई हम बेस्ट क्वालिटी और लीस्ट अमाउंट पे कर रहे हो, है ना, ये हमारा अधिकार है।
तो वैरायटी ऑफ गुड्स, प्रोडक्ट्स और कॉम्पिटिटिव प्राइसेस को हम एग्जामिन करेंगे, हम देखेंगे कि भाई हम अश्योर करेंगे, अपने दिल को तसल्ली देंगे कि भाई हम सबसे सस्ता और सबसे बढ़िया ले रहे हैं। ये हमारा राइट है। उसके बाद right to be heard and to be assured that consumers interest will be given due consideration at appropriate forum. अब डिस्ट्रिक्ट consumer फोरम्स हैं, डिस्ट्रिक्ट consumer ऐसे रिड्रेसल पूरा एक मैकेनिज्म बना हुआ है जो आपकी consumer कंप्लेंट्स को रिड्रेस करेंगे। तो ये हमारा राइट है कि प्रॉपर ऐसा ना हो कि आपकी बात को आई गई करा जाए। तो ये हमारा राइट है कि हमारे इश्यूज को, हमारी प्रॉब्लम्स को यहाँ पे सॉल्व किया जाए, रिड्रेस किया जाए, हमें सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाए। उसके बाद right to seek redressal against unfair trade practices और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस और अनस्क्रुपुलस एक्सप्लॉयटेशन ऑफ कंज्यूमर्स। कई बार क्या होता है, जैसे आप किसी शॉप में जाओगे, आपको पता है ये बॉटल मात्र सौ डेढ़ सौ रुपए की है, दो सौ रुपए की है, बहुत ज्यादा हो गई, पांच सौ रुपए की हो गई। अब ये बॉटल को आप जाते हो किसी शॉप में जाते हो और वो कह देता है कि हाँ ये है, it is for two thousand rupees. तो ये क्या है, ये एक्सप्लॉयटेशन हो गया, ये एक्सप्लॉयटेशन ऑफ consumer है। आप इतना ज्यादा अमाउंट बता रहे हो, पैसा इतना ज्यादा हाई रख रहे हो, आप कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट कर रहे हो कंज्यूमर्स को। इतना हाई रेट आप नहीं रख सकते हो, रखना नहीं चाहिए आपको। आपको मतलब मार्केट के अंदर रेट देख के रखना चाहिए। साथ ही साथ अनफेयर और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस क्या हैं, अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में उसको देखेंगे। लास्ट हमारा जो राइट है वो है राइट टू consumer अवेयरनेस। हर consumer को पता होना चाहिए कि उसके क्या अधिकार है, उसकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कैसे मिलेगा, और साथ ही साथ अगर उसको कोई भी प्रॉब्लम हुई, अगर उसको कोई भी ग्रीवांस है, तो ऐसे में उसको जो रिड्रेसल हो रहा है, उसको जो सोल्यूशन मिल रहा है वो कैसे मिल रहा है, कॉम्पनसेशन के माध्यम से, क्या उसको नया प्रोडक्ट दिया जा रहा है, क्या उसका रिप्लेसमेंट हो रहा है, ये सारी चीजें उसको पता होनी चाहिए। He has to be aware. अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे रिस्ट्रिक्टिव और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस की। तो बेसिकली अगर हम लोग रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस की बात करें, मैं बहुत ही जनरल सेंस में आपको बता रही हूँ। रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस मान के चलिए इसका प्राइम एग्जाम्पल है होर्डिंग। होर्डिंग इसका प्राइम एग्जाम्पल है। अब होर्डिंग का मतलब क्या है कि अगर फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए पोटैटो है, आलू है, ठीक है। अब आलू का रेट मान के चलिए अभी करेंटली चल रहा है बीस रुपए किलो, ठीक है, ट्वेंटी रुपीज पर केजी ये रेट चल रहा है। अब एकदम से अगर पोटैटो मार्केट में, जैसा कि अभी हम लोग ने हाल ही में देखा, लेकिन वो होर्डिंग का एग्जाम्पल नहीं था, टमाटो जो प्या-, जो टमाटर का रेट बढ़ गया था, लेकिन यहाँ पे अगर पोटैटो एक ही जगह पे इकट्ठा किया जा रहा है, होर्डिंग हो रही है, ये क्या है? ये रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस है। ये ट्रेड के ऊपर ऐसी प्रैक्टिसेस की जा रही है जो रिस्ट्रिक्टिव नेचर की है। होर्डिंग करके आप क्या कर रहे हो, मार्केट में एकदम से रेट रेट बढ़ाए बढ़ जाएगा, तो ऐसे में कंज्यूमर्स को इशू होंगे, प्रॉब्लम्स होंगी। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस की, तो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस क्या है? जैसे मान के चलिए आपने कहा कि ये जो आप फुटवेयर लेके जा रहे हैं, ये फुटवेयर आप जो लेके जा रहे हैं ना, ये बेस्ट ऑफ बेस्ट क्वालिटी का है। आप कहोगे कि भाई ये आपने यहाँ से ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का लिया है, पूरी मार्केट में ये रेट आपको मिल ही नहीं सकता। आप कहोगे कि ये दस साल तक, दस साल तक कभी खराब नहीं होगा। ये सारी बातें आपने शॉपकीपर ने आपसे कही। अब क्या हुआ, फुटवेयर आपने ले लिया, आप जैसे ही पहन के निकले आपका फुटवेयर टूट गया। और आप थोड़ा आगे बढ़े, आपने देखा दूसरी शॉप पे ये यही फुटवेयर टू हंड्रेड रुपीज का मिल रहा है। तो ये क्या है? ये अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस है। आप अपने प्रोडक्ट को कुछ ऐसा बना के बेच रहे हो जो आपका प्रोडक्ट है ही नहीं। These are unfair trade practice. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो आपको हेल्प करेंगे समझने में चीजों को। और कभी ऐसा होगा तो consumer protection act पे एक डिटेल्ड क्लास लगा लेंगे ना, लेकिन ये राइट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। और लास्टली लास्टली हम ये डिस्कस करेंगे कि 1986 और 2019 के एक्ट में क्या सारी चीजें हैं जो ऐड करी गई। एक्चुअली अगर आप देखें, कंप्लेंट फाइल करने के लिए एक मैकेनिज्म एग्जिस्ट कर रहा था। रेगुलेटर की बात करें तो as such consumer protection act 1986 में कोई रेगुलेटर नहीं था, लेकिन यहाँ पे एक अथॉरिटी को सेटअप किया गया है, central consumer protection authority. Complaint की बात करें तो यहाँ पे consumer कोर्ट में कंप्लेंट फाइल करी जाएगी जिसका जुरिस्डिक्शन में सेलर आता है। अब यहाँ पे कहा गया 2019 के एक्ट में कि कंप्लेंट फाइल करी जा सकती है कहीं पे भी और कहीं पे भी जहाँ पे consumer रिसाइड कर रहा है। मीडिएशन का कोई प्रावधान नहीं था 1986 में, लेकिन यहाँ पे मीडिएशन का, सेटलमेंट का तरीका दिया गया है, मतलब एक ऑप्शन दिया गया है। जुरिस्डिक्शन की बात करें तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल का जुरिस्डिक्शन था जहाँ पे 20 लाख तक की कंप्लेंट देखी जाती थी। अब यहाँ पे जुरिस्डिक्शन देखिए, district level authorities can take up complaint एक करोड़ तक की। प्रोडक्ट की लाइबिलिटी का कोई प्रावधान नहीं था। यहाँ पे consumers have the right to seek compensation अगर कोई हार्म हुआ है तो यहाँ पे लाइबिलिटी अराइज होती है प्रोडक्ट से रिलेटेड। ई ई कॉमर्स से रिलेटेड कोई प्रावधान नहीं था, यहाँ पे डाला गया e commerce transactions will come under the provisions. और डायरेक्ट सेल्स जहाँ पे हुई है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का कोई प्रावधान नहीं था, यहाँ पे consumers can seek hearing through video conferencing. तो ये कुछ बड़े चेंजेस हुए 2019 के एक्ट में। और आप जानते हो ये अमेंडमेंट्स क्यों करे जाते हैं, सोसाइटी की नीड, सोसाइटी की रिक्वायरमेंट के माध्यम से ही, उसके हेल्प से ही करे जाते हैं, उसके वजह से ही करे जाते हैं। जो प्राइम नीड होती है, जो सोसाइटी नीड करती है, तो उसी वजह से ये चेंजेस consumer protection act के अंदर भी करे गए। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट एक्ट है और आपकी राइट्स कहीं ना कहीं इसमें बताई गई हैं। और इसी के साथ आज का ये ब्रीफ छोटा सा वीडियो था आपको थोड़ी नॉलेज देने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट किसी इसी तरह के वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ध्यान रखिए। Take care and good bye.